Cape Town test के पहले दिन Virat Kohli और Dean Elgar के बीच एक छोटा सा बैंटर देखने को मिला, जिससे सारे फैंस को याद आ गई इंडिया और South Africa के बीच खेली गई दो हज़ार इक्कीस की टेस्ट सीरीज। अब इस पूरे विवाद की बात करें तो ये देखने को मिला जब team India Cape Town test के पहले दिन बल्लेबाजी करने उतरी। टी से कुछ ही देर पहले मार्को यानसन की एक बॉल सीधा जाकर Virat Kohli के पैड्स पर जा लगी और एक बहुत बड़ी अपील हुई L B W के लिए, जिसके बाद एम्पायर्स ने फैसला दिया not out का, लेकिन South Africa के सभी प्लेयर्स को लगा कि बॉल सीधा जाकर स्टंप से टकराएगी, जिसके बाद सभी प्लेयर्स और कप्तान Dean Elgar ने रिव्यू लेने का फैसला किया। अब इसके बाद रिव्यू में जाकर पता चला कि बॉल स्टंप्स को तो टकरा रही थी लेकिन एम्पायर्स कॉल की वजह से, और इसके बाद जो एम्पायर्स का ओरिजिनल फैसला था यानी कि not out का, वो करार दिया गया और Virat Kohli not out हो गए। इसके बाद Dean Elgar को स्टंप माइक पर सुना गया कि वो सीधा Virat Kohli के पास जाते हैं और कहते हैं कि आप एकदम बाल बाल बचे हैं। अब इसके बाद Virat Kohli Dean Elgar की इस बात का जवाब देते हुए कहते हैं कि हाँ, बॉल काफी ज्यादा ऊपर जा रही थी कंपेयर टू आपकी वो गेंद जो दो हज़ार इक्कीस में रविचंद्रन अश्विन की गेंद पर जा रही थी। अब इसके बाद सारे फैंस को वो किस्सा याद आया जो दो हज़ार इक्कीस के सेकेंड टेस्ट मुकाबले में देखने को मिला था। उस टाइम पर Dean Elgar बल्लेबाजी कर रहे थे और मैच एकदम रोमांचक मोड़ पर फंसा हुआ था। रविचंद्रन अश्विन की एक गेंद सीधा जाकर Dean Elgar के पैड पर लगती है और एम्पायर आउट का फैसला देते हैं, लेकिन सरप्राइजिंगली जब रिव्यू लिया जाता है और रिप्लेस देखे जाते हैं तो बॉल विकेट से ऊपर जा रही होती है और Dean Elgar not out करार दिए जाते हैं। जिसके बाद टीम इंडिया के कई बड़े प्लेयर्स जैसे कि के एल राहुल, रविचंद्रन अश्विन और साथ में Virat Kohli स्टंप्स माइक पर जाकर कुछ कमेंट्स पास करते हैं और ब्रॉडकास्टर्स को अपनी नाराजगी जाहिर करते हैं। एक बार फिर उसी इंसिडेंट का एक फ्लैशबैक देखने को मिला केपटाउन में खेले जा रहे पहले टेस्ट मुकाबले में, जब Dean Elgar ने Virat Kohli को थोड़ा सा टीज करने की कोशिश की, लेकिन Virat Kohli ने उन्हें दो हज़ार इक्कीस का वो इंसिडेंट याद दिलाकर एक करारा जवाब दिया। अब दोनों खिलाड़ियों के बीच हुए इस इंसिडेंट को लेकर आपकी क्या कुछ राय है, हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियोज के लिए Cricket Gyan को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।